नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। वैकेंसी न्यूज़ अपडेट लेकर एक बार फिर उपस्थित हूं दोस्तों, और ये वैकेंसी है एसएसबी सशस्त्र सीमा बल की है, जो कि गृह मंत्रालय भारत सरकार के अधीन होता है। तो काफ़ी शानदार वैकेंसी है। पूरी डिटेल से बात करेंगे कि इसमें कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, कितनी सीटें हैं, क्या क्राइटेरिया रखा गया है। कंप्लीट वीडियो लास्ट तक आप जरूर देखना। I hope भर्ती से संबंधित सारे सवालों के जवाब आपको इसमें मिल जाएंगे। साथ ही बात करेंगे एग्जाम का पैटर्न कैसा रहेगा, पेपर में क्या कुछ इनके लिए पूछा जाता है, सिलेबस कैसा रहता है। चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। हम इसी तरह के अपडेट और न्यूज़ नोटिफिकेशन इस चैनल पर आपको प्रोवाइड करवाते हैं। साथ ही इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए। ऐप में हम हर Monday free practice test provide करवाते हैं, आप उसे अटेंड कर सकते हैं। अभी भी टेस्ट ओपन है तो आप उसे अटेंड कर सकेंगे, ऐप डाउनलोड कर लीजिए। देखिए, सबसे पहले इस वैकेंसी की पोस्ट की बात करते हैं तो पोस्ट का नाम रखा गया है हेड कांस्टेबल एचसी, और आगे पर्टिकुलर ट्रेड से रिलेटेड है। जैसे आप यदि Electrician में आईटीआई होल्डर है और अप्लाई करेंगे तो आपको हेड कांस्टेबल Electrician कहा जाएगा। ग्रुप सी की पोस्ट है, नॉन गजेटेड पोस्ट है और सिविलियन पोस्ट कहलाती है, ये ध्यान रखना है आपको। हालांकि एसएसबी यानी सशस्त्र सीमा बल जो गृह मंत्रालय भारत सरकार के अधीन आता है, आपको डायरेक्टली उनके अधीन काम करने को मौका मिल रहा है, यानी केंद्र सरकार के कर्मचारी कहे जाएंगे, ये आप मान सकते हैं। जितने भी भारत सरकार के रूल्स होते हैं वो सब आप पर लागू होंगे। एक वैकेंसी में बड़ी लाइन लिखी हुई आती है, हमेशा बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, जैसा चंडीगढ़ लाइनमैन में भी हुआ था और यहाँ भी देखो लिखा हुआ है इन्होंने कि post are temporary but likely to continue. बहुत सारे बच्चे इस लाइन को पढ़ करके परेशान हो जाते हैं। मैं आपको बता दूं, भारत में कोई भी वैकेंसी परमानेंट नहीं होती है, सभी भर्तियां अस्थायी भर्तियां कहलाती है, सभी भर्तियां टेम्परेरी होती है। कंटिन्यू का मतलब होता है लगातार चलेगी, टेम्परेरी का मतलब है अस्थायी। अस्थायी का अगर मायना समझा जाए तो वो ये होता है कि यदि सिस्टम चाहे तो आपको वीआरएस दे सकता है, सिस्टम चाहे तो आपको घर भेज सकता है। इसके लिए भी कुछ कंडीशंस होती है, यानी जब, अ, नेशनल क्राइसिस चल रहा हो, यानी देश में आपातकाल की स्थिति हो, या और किसी तरह की क्राइसिस आ जाए, या फिर डिपार्टमेंट पर्टिकुलर बंद हो जाए। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल दे दूं, राजस्थान में हनुमानगढ़ जिले में किसी समय एक धागा मिल हुआ करता था जिसमें सरकारी कर्मचारी होते थे, लेकिन जैसे धागा मिल बंद हुआ तो उन सबको वहाँ से रिटायर कर दिया। तो टेम्परेरी पोस्ट का मतलब ये होता है कि किसी भी वक्त देश की आर्थिक हालात को देखते हुए आपको इस नौकरी से निकाला भी जा सकता है। लेकिन कंटिन्यू का मतलब होता है कि बाकी सभी मामले में आपको निरंतर नौकरी करते रहना है। तो कोई भी परमानेंट वैकेंसी नहीं होती है, ये ध्यान रखना। जो अस्थायी जिसको आप समझते हो ना, उसमें पर्टिकुलर एक लैंग्वेज लिखी हुई मिलेगी, कॉन्ट्रैक्ट बेस, केवल वो वैकेंसी आपकी अस्थायी होती है। उसमें एक आपको पर्टिकुलर टाइम पीरियड मिलता है, उतने समय की वो नौकरी होती है, बाकी सब रेगुलर पोस्ट होती है आपकी। आइए एक बार सीटों की क्राइटेरिया पर एक नज़र डाल देते हैं और जो सीटों की संख्या है वो देखो। हेड कांस्टेबल Electrician के लिए यहाँ पर 15 सीट है। देखो वैसे तो बहुत कम है, क्योंकि यदि हेड कांस्टेबल कम्युनिकेशन वाले से कंपैरिजन करवाएं तो वहाँ 578 सीट है, जबकि Electrician वालों की मात्र 15 है। दूसरा, अगर हेड कांस्टेबल मैकेनिक वालों से, जो ऑटोमोबाइल वाले हैं, डीजल मैकेनिक वाले हैं, उनके लिए 296 यानी लगभग 300 सीटें हैं। तो उसके संदर्भ में देखा जाए तो Electrician वालों की बहुत कम सीटें हैं। लेकिन कोई 15 बच्चे तो यहाँ सेलेक्ट होंगे, किन्हीं 15 बच्चों की तो सेलेक्ट ज़िंदगी सुधरेगी। जैसे अभी कल चंडीगढ़ में एक वो वैकेंसी आई थी केंद्रीय विज्ञान उपयंत्र संगठन वाली, यहाँ मैं फिजिकली उनका ऑफिस और वो सब देख कर आया हूँ। इतना शानदार ऑफिस है, इतना शानदार वो कॉलोनी है, तो किन्हीं 4 बच्चों की ज़िंदगी वहाँ भी संवरने वाली है, लेकिन सीटें तो वहाँ भी 4 थी। चलिए इस पर आगे और एक बात और करेंगे। देखिए इस वैकेंसी में टोटल 15 सीट है और यदि रिजर्वेशन की वो बात की जाए तो अगर कहीं पर सीट रिजर्व नहीं है तो वो बच्चे अनरिजर्व में अप्लाई करेंगे और एक कैंडिडेट केवल एक ही फॉर्म अप्लाई कर सकता है, ये ध्यान रखिएगा। और अगर पे स्केल की बात करूं तो काफ़ी अच्छा पे स्केल है। भारत सरकार के 7वें वेतन आयोग के अनुसार जो केंद्र सरकार में है, लेवल 4 में आपको रखा जाएगा, जहां पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से आपकी बेसिक स्टार्ट होगी। इस बेसिक में आपको बाकी सभी अलाउंसेज दिए जाएंगे, जैसे महंगाई भत्ता यानी dearness allowance, ration money allowance, H R A यानी हाउस रेंट अलाउंस, अदर जितने भी बेनिफिट जो S S B time to time देता है वो सभी आपको मिलेंगे एज पर गवर्नमेंट ऑर्डर्स, यानी केंद्र सरकार के नियम लागू होते हैं। मैं इसे बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके लिए कहूँगा। सो, मेरे हिसाब से इसमें ट्राई करना चाहिए। सीटें 15 है लेकिन क्राइसिस है। देखो सीटें आजकल जितनी भी वैकेंसीज आ रही है उन सब में नंबर ऑफ सीट इतनी ही आती है, तो आपको कंपटीशन इसी के अकॉर्डिंग फाइट करना होगा।
अगर बात की जाए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो क्वालिफिकेशन में यहाँ थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी है, कई सारे ऑप्शंस यहाँ पर है। कौन कौन से ऑप्शन है मैं बताता हूँ। जैसे जनरल बच्चे के लिए अगर मैं बात करूँ तो टेन प्लस I T I अगर है तो वो बच्चा भर सकेगा, टू ईयर का I T I उसका हो अगर तब। तो Electrician तो दो वर्ष का ही होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। दूसरा ऑप्शन है कि अगर I T I one year का है तो आपको वन ईयर का एक्सपीरियंस देना होगा। अगर आपके पास I T I नहीं है तो ten plus two year experience base पर भी आप भर सकते हैं, Electrician की फील्ड में आपका अगर एक्सपीरियंस हो तब। तो तीन ऑप्शन है आपके सामने और इसके लिए आपको ट्रेड टेस्ट क्वालिफाई करना पड़ेगा। उसके लिए ये पर्टिकुलर जब भी ट्रेड टेस्ट होगा तो नोटिफिकेशन दे करके आपको बुला लिया जाएगा। यानी यहाँ पर आप सीटों का क्राइटेरिया, सॉरी क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया देख सकते हैं। टेंथ, उसके बाद में टू वर्ष, वर्ष का एक्सपीरियंस आपका हो, उसके बाद में देखो और लिखा हुआ है यानी अथवा एक वर्ष का आईटीआई सर्टिफिकेट और एक वर्ष का अनुभव हो तो चलेगा। उसके बाद में फिर अथवा लिख दिया दो वर्ष का आईटीआई हो तब भी। तो ये है क्राइटेरिया Electrician वालों के लिए। लगभग सेम क्राइटेरिया सभी बच्चों से इसी तरह का लिया गया है। कम्युनिकेशन वालों में डिप्लोमा है या बारहवीं पीसीएम फिजिक्स केमिस्ट्री और मैथ से किया हुआ हो तो भर सकता है। और अगर फॉर्म के लास्ट डेट की बात की जाए तो फॉर्म के लास्ट डेट से पहले मैं आपको अप्लाई करने का बता देता हूं। तो ये 20 मई 2023 से ऑनलाइन एप्लीकेशन इसके स्टार्ट हो जाएंगे और 30 दिन यानी नोटिफिकेशन के बाद में, तो नोटिफिकेशन एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में आ चुका है ये और एक वीक से ज़्यादा का वक्त इसको हो चुका है। यानी आप इसमें 20 दिन का समय जोड़ लें तो लगभग आपको 10 मई से पहले पहले फॉर्म अप्लाई कर देना है, 10 जून से पहले पहले फॉर्म अप्लाई आपको कर देना है। यानी ये लास्ट डेट आप समझ सकते हैं। भरना कैसे है ऑनलाइन फॉर्म, तो इसके लिए आपको ये ऑफिशियल वेबसाइट S S B recruitment dot G O V dot in इस पर विजिट करना है और आपको यहाँ लिंक मिल जाएगा। अब ऑफिशियल और कोई अनाउंसमेंट इन्होंने नहीं दिया है, यानी कितना यहाँ पर आपका एग्ज़ाम कैसा होगा, सिलेक्शन की प्रोसेस क्या होगी, तो इस पर फिलहाल के लिए इन्होंने कोई क्राइटेरिया नहीं दिया है। सबसे पहला क्राइटेरिया है कि आपको स्किल टेस्ट क्वालिफाई करने के लिए बुलाया जाएगा, यानी पहले इनमें ट्रेड टेस्ट होता है, फिर रिटन एग्जाम होता है और उसके बाद में फिजिकल होता है। हल्का फुल्का फिजिकल होगा, बहुत बड़ा फिजिकल नहीं होता है। जिस तरह से आर्मी के लिए रखा जाता है, यानी एक आर्मी फोर्स के लिए जो होता है वो आपका फिजिकल क्राइटेरिया यहाँ नहीं होगा, यानी आईसाइट वीक है थोड़ा बहुत तो भी चलेगा, हाइट और उसका भी बहुत ज़्यादा इश्यू यहाँ पर नहीं रहने वाला है। और किसी जानकारी के लिए आप ये पूरा पीडीएफ नोटिफिकेशन पढ़ें। पीडीएफ नोटिफिकेशन आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगा और टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। छोटे-छोटे अपडेट जब भी आते हैं तो हम इस तरह के अपडेट आपको हमारे टेलीग्राम पर ही सबसे पहले प्रोवाइड करवाते हैं। वीडियो भी इनकी बाद में बनाई जाती है। फ्री टेस्ट हर मंडे होता है। एक बार फिर रिक्वेस्ट करूंगा कि इसकी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, जिसका ऐप आप डाउनलोड कर लीजिए। ऐप डाउनलोड करने के बाद आपको अपने मोबाइल नंबर और नाम डालना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको फ्री टेस्ट मिल जाएगा। यदि इसके ट्रेड टेस्ट की बात की जाए तो ट्रेड टेस्ट में देखो अपनी पर्टिकुलर ट्रेड से ही आपको कुछ क्वेश्चंस दिए जाएंगे। ट्रेड टेस्ट कभी फिक्स नहीं होता है, ये मैं आपको बता दूं। ट्रेड टेस्ट हमेशा अपनी अपनी वैकेंसी पर डिपेंडेड होता है और ट्रेड टेस्ट लेने वाले ऑफिसर्स पर डिपेंडेड होता है कि वो अधिकारी कैसे है, किस तरह का उनका जो वर्किंग कल्चर है वो, क्योंकि वो वर्किंग फील्ड या वर्किंग कल्चर के अकॉर्डिंग ही वहाँ आपसे क्वेश्चंस पूछते हैं। तो ट्रेड टेस्ट कॉमन होता है, यानी जनरल होता है, आप इसे पास कर जाएंगे। रिटर्न का सिलेबस जैसे ही आएगा तो हम एक कंप्लीट वीडियो आपको इस पर अवेलेबल करवा देंगे। अभी के लिए बस इतना ही है। निवेदन रहेगा, चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।